अच्छा जी, Number System को हमने डिस्कस करना है आज। इसको ऑपरेशन ऑफ सेट्स भी कह सकते हैं। सेट और सेट की किस्में, सेट कौन कौन से सेट हैं। और वैसे तो हमें ये पता है कि नेचुरल सेट होता है, हमें पता है होल नंबर का एक सेट होता है, हमें पता है कि इंटीजर का एक सेट होता है। अच्छा, यहाँ से इंटीजर से हम कह देते हैं कि ओड भी है, ओड का एक सेट है। यहाँ से ही हम कह देते हैं कि इवन इंटीजर, इवन का भी एक सेट है। सिमिलरली हम कह देते हैं रैशनल नंबर का एक सेट है। सिमिलरली हम हमें इरेशनल, वैसे तो इसको इस तरह डिनोट करते हैं ना, रैशनल को और इरेशनल को, मतलब ऐसे, ठीक है, क्यू से। और इसी तरह हम कहते हैं एक रियल सेट है। सब के बारे में हमें पता है। नेचुरल का हमें पता है कि one two three so on, whole number का हमें पता है कि zero one two three four and so on. Integer का पता है हमें zero plus minus one plus minus two plus minus three and so on. Similarly real और रैशनल का भी हमें पता है, इरेशनल का भी हमें पता है और रियल का भी। अच्छा, ये ये जो सेट आप जब पढ़ते हैं तो आपके जहन में एक सवाल आता है कि ये जो नेचुरल नंबर का सेट है ये बनाया किसने और क्यों बना, ये जो होल नंबर का सेट है ये बनाया किसने और क्यों बनाया। अच्छा, ये इंटीजर का सेट है, ये बनाया क्यों और किसने बनाया। अच्छा, रैशनल नंबर का सेट है, ये क्यों बना और किसने बनाया। इस तरह के सवालात हमारे जहन में अक्सर आते हैं जब हम सेट के बारे में पढ़ रहे होते हैं। इसी इन्हीं सब सवालों का जवाब आपको आज इस वीडियो में हम देंगे और हम जान सकेंगे कि नेचुरल नंबर कैसे बने, इंटीजर कैसे बने, whole number, even, odd, prime, ये सब नंबर कैसे बने और कैसे इनको इंट्रोड्यूस करवाया गया। अच्छा, सबसे पहले अगर कदीम ज़माने की बात करें, अगर आप एफएससी की मैथ मैथ की बुक पढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको फर्स्ट चैप्टर जिसमें Number System जिसका नेम है, तो वहाँ पर आपको पहले पेज पे एक कदीम ज़माने के बारे में बताया जाएगा कि वहाँ कैसे लोग Number System या काउंटिंग के लिए क्या-क्या मेथड यूज़ करते थे। मसलन कदीम ज़माने की बात करें, अगर कोई शख्स भेड़ बकरियाँ चराने जाता था तो वो क्या करता था, उनको याद रखने के लिए कि वो कितनी है, वो स्टोन्स जो पत्थर होते थे ना, उनको उनके साथ अकाउंट कर लेता था। मसलन एक पत्थर है, उसके बदले सामने एक वो भेड़ या बकरी जो भी होती थी उसको वो काउंट कर लेता था। सिमिलरली अगर एक और पत्थर है, similarly two, similar three, four, five, इस तरह वो इस तरह ये काउंट कर लेता था, उतनी वो भेड़ या बकरियाँ होती थी। तो इस तरह ये काउंटिंग सिस्टम बन जाता था उनको याद रखने के लिए। सिमिलरली आगे जब वक्त गुजरता गया तो लोग नई नई चीज़ें इंट्रोड्यूस करवाते गए काउंटिंग के लिए, जिसको हम Number System या सेट, ये इस तरह के सारा सिस्टम आपको ये Number System में ही आ जाता है। अच्छा, आगे जब वक्त गुजरा तो कुछ लोगों ने ये जो वर्टिकल बार है इस तरह इनको काउंटिंग के लिए यूज़ किया। मसलन ये जो वर्टिकल बार एक आपको नज़र आ रही है, इसको वो यूज़ करते गए, आ, करते रहे वन के लिए, टू के लिए, मतलब टू वर्टिकल बार को वो ले लेते टू के लिए, थ्री वर्टिकल बार्स को वो ले लेते थ्री के लिए। इस तरह वो अपना एक काउंटिंग का सिस्टम उन्होंने बनाया हुआ था। आगे अगर राउंड अराउंड पाँच हज़ार बी सी बिफोर क्रिश्चियन की बात करें तो इजिप्शियन ने टेन की बेस पर एक अपना Number System बनाया था। इस तरह इन्होंने सिंबल भी इंट्रोड्यूस करवाई थी। मसलन इन्होंने सिंबल इंट्रोड्यूस करवाई एक कि ये जो सिंबल है इस तरह के एक सिंबल इन्होंने टेन के लिए यूज़ की। मसलन ये जो सिंबल है ये टेन को ज़ाहिर करती है। सिमिलरली एक सिंबल ये भी यूज़ इन्होंने की जो सौ यानी कि हंड्रेड को डिनोट करती थी। अच्छा, इन सिंबल को, इन अलामात को लेकर के अगर हम आ, कोई भी डिजिट लिखना चाहते हैं तो वो किस तरह लिखते थे वो कि फ़र्ज़ करें आपने तेरह लिखना है, थर्टीन लिखना है, तो अब इसको आप डिवाइड कर लें। मसलन तेरह कैसे बनता है, टेन प्लस थ्री। अच्छा, टेन की जगह पे हम क्या लिखेंगे, ये अलामत जो उन्होंने इंट्रोड्यूस करवाई हुई थी ये, और थ्री के लिए हम ये थ्री वर्टिकल लाइंस यूज़ कर लेंगे, ठीक है। ये आपका थर्टीन लिखा गया और ये एक बड़ा लंबा सा एक प्रोसेस बन जाता है। फ़र्ज़ करें आपने लिखना है चार सौ तीन लिखना है, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, ये जो फोर है इसको आप फोर दफ़ा हंड्रेड में लेकर जाएंगे ऐसे ये, ठीक है, यानी कि एक लंबा मेथड ये बन जाता है। ये आपके पास वन टू थ्री और फोर। अच्छा, इस हंड्रेड के लिए एक अलामत ये, ठीक है, फिर दूसरे हंड्रेड के लिए फिर एक दफ़ा लिखनी है आपने, फिर तीसरे के लिए, फिर चौथे के लिए, ठीक है, और एंड पे जो तीन बचा है तीन, इसके लिए आपको पता है थ्री वर्टिकल लाइन यूज़ करते थे वो। तो ये आपका जी लिखा गया है चार सौ तीन। तो यानी कि एक लंबा प्रोसेस था और इसमें प्रॉब्लम उनको काफ़ी ज़्यादा होती थी। अच्छा, कोई भी चीज़ अगर आप इंट्रोड्यूस करवाते हैं तो उससे पहले आपको एक प्रॉब्लम फेस आती है। मसलन आप कोई भी चीज़ है, फ़र्ज़ करें आपने कोई ऐसी गाड़ी बनाई जो सिर्फ दस किलोमीटर तक फासला तय कर सकती है और आपने करना है बीस, ये प्रॉब्लम सामने आ गई आपके। अच्छा, इसको सोल्व करने के लिए आप ये सोचें कि यार कोई ऐसी चीज़ बनाएं जो कि बीस किलोमीटर से या बीस किलोमीटर से भी ज़्यादा तक का फासला तय करे, यानी कि प्रॉब्लम आई और फिर आपने सोचना शुरू किया कि अगर हम ऐसी चीज़ बना लें जो हमारा इस प्रॉब्लम को फेस करे, और फिर आप स्ट्रगल करते हैं और वो चीज़ बन जाती है। सिमिलरली ये भी ऐसा ही था। मसलन आप ये देखेंगे कितना लंबा है चार सौ तीन को लिखना, तो वो स्ट्रगल करते गए और नई नई चीज़ें इंट्रोड्यूस करवाते गए। अच्छा, अबाउट आपको पहले भी बताया था कि पाँच हज़ार बिफोर क्रिश्चियन इन्होंने एक सेट भी बनाया टेन की बेस पर, जिसको वन टू थ्री और फोर फाइव इस तरह इन्होंने लिखा और ब्रैकेट में अगर हम इसको कर दें तो इसको इन्होंने नेचुरल नंबर का नाम दिया। ये है नेचुरल नंबर की हिस्ट्री के नेचुरल नंबर किस तरह बना। इसको हम अगर रिमूव करें, यहाँ से इरेज करें, अच्छा क्या किया इन्होंने, एक टेन की बेस की, टेन की बुनियाद पर एक सेट बना दिया, वन, इसमें one two three four and so on numbers include किए, ठीक है। और इसको इन्होंने क्या नाम दे दिया, नेचुरल। अब होता कुछ इस तरह के आप मुख्तलिफ इक्वेशन को सोल्व करते गए और उनका जवाब इस नेचुरल नंबर में आता गया। मसलन फॉर एग्जांपल हमारे पास कोई इक्वेशन है जिसमें फर्स्ट ऑफ ऑल तो इस तरह लिखते हैं ए प्लस बी, मसलन ये हमारे पास दो कांस्टेंट हैं और इनकी जगह पे हम कोई भी जो डिजिट है वो लिख सकते हैं। फ़र्ज़ करें हमारे पास एक्स वैसे ही क्योंकि ये वेरिएबल है, तो ए की जगह पे हम लिख लेते हैं टू और बी की जगह पे लिख लेते हैं थ्री। मैं आपको कहता हूँ ये इक्वेशन सोल्व करें तो आप फट से इसको सोल्व करेंगे किस तरह, थ्री माइनस टू और आपका जवाब आएगा वन, और वन आपको नेचुरल नंबर में मिल रहा है। ये जो उन्होंने सेट बनाया था इसमें ये मिल रहा है। अगर मैं ऐसा करूँ कि ऐसी कंडीशन हो जिसमें ए इक्वल टू बी हो जाए, ये तो उस कंडीशन के लिए ना, अगर हमारा ए लेस देन हो बी से, ठीक है, अगर हमारा A is equal to B आता है तो फिर ये जो इन्होंने सेट बनाया हुआ था ये फेल होता है इस इस तरह की इक्वेशन के। फर्ज for example A x plus two plus two, इसको इस कंडीशन को अगर हम देखें तो क्या होगा कि x plus x equal to two minus two is equal to zero. अब ज़ीरो तो इस सेट में नहीं है, मसलन प्रॉब्लम फेस आई, प्रॉब्लम सामने आ गई, इस तरह की इक्वेशन के लिए ये सेट फेल। अब इन्होंने एक और सेट इंट्रोड्यूस इंट्रोड्यूस करवाया। क्यों करवाया? क्योंकि ये सामने एक प्रॉब्लम आती है कि अगर आप A is equal to B वाला कोई भी इक्वेशन लेते हैं तो उसका तो आपको सोल्यूशन इस सेट में नहीं मिल रहा, तो लिहाजा इन्होंने एक और सेट इंट्रोड्यूस करवाया जिसको इस तरह लिखा गया ज़ीरो वन, इसमें वन ज़ीरो शामिल कर दिया गया, two three four and five so on, ठीक है, कोमा कोमा। अच्छा, इसको ये भी इन्होंने सेंट सेट जब इंट्रोड्यूस करवाया तो इसका नाम इन्होंने दे दिया होल नंबर।
जो आप होल नंबर सेट पढ़ते हैं, इसको इस तरह डिनोट किया गया। अब जैसे ही इन्होंने ये सेट बनाया तो इस तरह की इक्वेशन जिसमें a is equal to b आता था, लाइक ये, जैसे हमने इधर ये की है, ये वाली इक्वेशन, तो ये इक्वेशन सोल्व होना शुरू हुई और इसका जवाब भी इस सेट में मिलना शुरू हुआ। फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल और ले लेते हैं, मसलन x प्लस हमारे पास थ्री और इज़ इक्वल टू थ्री, इसको सोल्व करेंगे कैसे होगा, थ्री दूसरी तरफ जाएगा तो माइनस का हो जाएगा और आपका जवाब ज़ीरो आएगा। अच्छा, x is equal to zero, ये जो जवाब आपको होल नंबर सेट में मिल रहा है। सिमिलरली जो होल सेट है वो a less than b, अगर कोई ऐसी इक्वेशन होती है जिसमें a less than b है उसके लिए भी ये यूज़ हो सकता है। सिमिलरली अगर a is equal to b होता है तो उसके लिए भी ये यूज़ हो सकता है। अब इस सेट को बनाने के बाद भी एक प्रॉब्लम सामने आई, वो कौन सी थी कि कुछ ऐसी इक्वेशन थी जिनका जो सोल्यूशन था वो ना ही होल नंबर में आ रहा था ना ही नेचुरल नंबर में। अब प्रॉब्लम आई तो इसको सोल्व करने के लिए इन्होंने इस सेट को और एडवांस, इन सेट्स को और एडवांस किया और एक और नया सेट इंट्रोड्यूस करवाया। अच्छा, उसमें इन्होंने क्या किया कि ये नंबर रखे zero comma plus minus one comma plus minus two, अच्छा comma plus minus three and so on. और इस सेट को हम क्लोज करते हैं तो इस सेट को इन्होंने नाम दे दिया इंटीजर का। ठीक है, एग्जाम्पल एक लेते हैं कि कौन सी ऐसी इक्वेशन आई जिसका आंसर ना ही आपको होल नंबर में मिला और ना ही नेचुरल नंबर में। अच्छा, तो फ़र्ज़ का फॉर एग्जांपल हमारे पास इस तरह की इक्वेशन है जिसमें हमारा जो ए है वो ग्रेटर देन बी है, ना ही इक्वल है और ना ही लेस है। क्या होगा, तीसरी कंडीशन है, एक कंडीशन हमने ये पढ़ी, ठीक है, और दूसरी इक्वेशन हमने कंडीशन जो है, एक कंडीशन ये हमारे पास बनी, दूसरी कंडीशन ये हमारे पास बनी। अच्छा, दूसरी कंडीशन का अगर दूसरी तरह की कंडीशन की जो इक्वेशन है उसको सोल्व करें तो उसका जो आंसर आता है वो होल नंबर में मिल जाता है या आपको नेचुरल में मिल सकता है। सिमिलरली अगर देखें कि ऐसी इक्वेशन जिसमें ए लेस देन बी है तो इसका सोल्यूशन आपको होल नंबर में तो नहीं मिलेगा बट आपको नेचुरल नंबर में, बल्कि ये आपको होल नंबर में मिल सकता है और नेचुरल में भी। अगर आप इस तरह की इक्वेशन की बात करें तो उसका सोल्यूशन आपको नेचुरल में नहीं मिलेगा बल्कि होल नंबर में मिल जाएगा। अब अगर हमारे पास इस तरह की इक्वेशन आती है, थर्ड कंडीशन, इसकी थर्ड कंडीशन, थर्ड कंडीशन क्या बनेगी कि अगर हमारा ए ग्रेटर देन बी होता है, किस तरह की इक्वेशन, फॉर एग्जांपल ये हमारे पास ए की जगह पे हम ले लेते हैं कोई ये ए, इस ए की जगह पे हम ले लेते हैं फाइव और बी हमारे पास है फोर। सोल्व करें इस इक्वेशन को, कैसे होगा, इजी।
एक्स इधर ही रहेगा, फाइव दूसरी तरफ, यहाँ पर प्लस है दूसरी तरफ माइनस का होगा, अच्छा यहाँ पर आएगा माइनस वन, ठीक है, जो अलामत बड़ी रकम के साथ होती है वही इधर आएगी, माइनस फाइव बड़ा है तो लिहाजा माइनस, यानी कि x का जो आंसर है वो माइनस वन है। अच्छा माइनस वन को आप नेचुरल नंबर में देखें नहीं है, होल नंबर में देखें नहीं है, तो प्रॉब्लम फेस आई इस तरह की इक्वेशन को। इस तरह इस इक्वेशन में जो प्रॉब्लम आई इसको सोल्व करने के लिए इंटीजर का सेट बना दिया गया। अब इंटीजर में देखें इसका जवाब है कैसे कि ज़ीरो भी है और इंटीजर में प्लस माइनस दो दो डिजिट हैं। प्लस माइनस का मतलब कि इसमें प्लस वन भी है, इसमें माइनस वन भी है, इसमें प्लस टू भी है, इसमें प्लस माइनस भी है, इसमें प्लस थ्री भी है एंड प्लस माइनस भी है और सो ऑन, आगे सारे डिजिट आपको मिलेंगे, ठीक है। तो माइनस वन इसमें आ गया, तो इस तरह की इक्वेशन भी सोल्व हुई जिसमें ए ग्रेटर देन बी हो जाता है। अच्छा तीन सेट हमारे पास बन गए, नेचुरल, होल नंबर, इंटीजर। ये आपको पता चल गया कि कैसे बने। जो आपके माइंड में अक्सर सवाल आता है कि अच्छा नेचुरल नंबर तो पढ़ा दिए गए, होल नंबर भी पढ़ा दिए गए, इंटीजर भी पढ़ा दिए गए, इनको बनाया कैसे, कैसे बनी, इनके पीछे की हिस्ट्री इस तरह थी। अच्छा अब हमारे पास चौथी टाइप की एक और इक्वेशन आई जिसका सलूशन हमें ना तो इंटीजर में मिल रहा था, ना ही नेचुरल में मिल रहा था और ना ही होल नंबर में। वो किस तरह की इक्वेशन हो सकती है जिसमें हमारे पास वैसे तो जो हमारे पास एक कॉमन इक्वेशन थी वो ये थी ना, इक्वेशन नंबर वन इसको नाम दे देते हैं। अच्छा एक इक्वेशन इस तरह की आई जिसमें a x is equal to b था। इसको सोल्व करें तो मैं कहता हूँ कि x की वैल्यू निकालें, कैसे निकालेंगे, x हमारा इधर ही रहेगा और a जो है ये इधर मल्टीप्लाई हो रहा है और दूसरी तरफ जाकर वो क्या होगा, डिवाइड, ठीक है, a। तो इस तरह की ये कंडीशन बन जाती है जिसका जवाब हमें ना इंटीजर में मिलेगा, ना ना ही नेचुरल में मिलेगा और ना ही होल नंबर में। कैसे, फॉर एग्जांपल हमारे पास अगर टू एक्स प्लस थ्री लिखा हुआ है, ठीक है, तो मैं आपको कहता हूँ कि इसको सोल्व करें, इसके अकॉर्डिंग आप सोल्व कर देंगे कि x is equal to three divided by two. अच्छा three divided by two, three two, ये ना ही इंटीजर में है, ना ही नेचुरल में है, ना ही होल नंबर में है। अब इसको सोल्व करने के लिए एक अलहदा से सेट बना दिया गया, उस सेट को क्या नाम दिया गया वो भी मैं आपको भी बता देता हूँ। इसको मैं करूँगा इरेज। अच्छा इस इक्वेशन, ये जो इक्वेशन है, ये जो हमारे पास बनी है, इसका सोल्यूशन निकालने के लिए आप जो एक और सेट बना दिया गया जिसको इस तरह डिफाइन किया गया कि फ़र्ज़ A and B such that, ठीक है, A and B belong to integer, और इसको इस तरह डिनोट करते हैं ना, और एक आगे कंडीशन, एक शर्त भी लगा दी कि ये जो बी है नॉट इक्वल टू ज़ीरो, और इस तरह इसको ब्रैकेट में कर दिया गया और इसको बोला गया रैशनल नंबर। ऐसे नंबर जिसको हम ए और बी की फॉर्म में लिख सकें, और ए ये जो डिजिट है ए और ये बी, ये दोनों ही इंटीजर से बिलोंग करते हों, और आगे कंडीशन लगा दी कि बी इक्वल टू ज़ीरो नहीं होना चाहिए। फ़र्ज़ करें अगर बी इक्वल टू ज़ीरो होता है तो यहाँ पर आप ज़ीरो पुट करें तो ये तो अनडिफाइंड कंडीशन बन जाएगी। तो इस का यानी कि इस तरह की इक्वेशन को सोल्व करने के लिए एक लहदा से ही इसका सेट बना दिया गया जिसको हम रैशनल नंबर कहते हैं। ये रैशनल नंबर की हिस्ट्री के रैशनल नंबर कैसे बने। अब हम एग्जांपल लेते हैं, मसलन जैसे यही एग्जांपल आप ले लें कि ये जो एग्जांपल है हमारे पास टू एक्स थ्री, ये देखें कि हमने कहा कि ए एंड बी की फॉर्म में लिख सकते हैं। जैसे ये आप ए यहाँ पर थ्री समझ लें और जो बी है यहाँ पर टू समझ लें, और थ्री बाई टू, ये देखें सेम इसी तरह की कंडीशन थ्री बाई टू और सच दैट के ए जो थ्री है और बी, ये आपको पता देख रहे हैं इंटीजर में है कि नहीं, थ्री और टू टू ये दोनों आपको इंटीजर में मिलेंगे। और यहाँ पर आप ये भी दे सकते हैं, और ये और की अलामत है कि जो बी है वो नॉट इक्वल टू ज़ीरो, ये यानी कि ये सेट, ये जो हमने एग्जांपल ली वो इस सेट को फॉलो कर रही है और ये पूरी कंडीशन हो रही है। तो ये क्या है हमारे पास रैशनल, इनको हमने रैशनल का नेम दी, दे दिया। इंशाल्लाह यहाँ पर क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी है हो चुकी है, तो आगे हम इरेशनल, उसके बाद और भी different set types of set हैं उनको डिस्कस करेंगे। आज की वीडियो का इतना।